नमस्कार दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं कि विश्व में कौन सा ऐसा देश है जहां पर आपको सबसे खराब record देखने को मिलेगा फॉर एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट्स, तो वो है दोस्तों इंडोनेशिया। और रिसेंटली आपने ये न्यूज सुना होगा कि Indonesian jet liner crashes into the sea after take off carrying 62 people. तो यहां पर 62 लोगों की हत्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। और ये बेसिकली एयरलाइंस था स्वराज एयरलाइंस। और उसके बाद आप यहां पर कई सारे आर्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे, why is Indonesia prone to plane crash. तो यहां पर इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों कौन-कौन से कारण है जिसकी वजह से इंडोनेशिया में यहां पर जो एयरक्राफ्ट का पूरा record है वो बहुत ज्यादा खराब रहा है, चाहे वो क्लाइमेटिक कंडीशन से देखिए या फिर ह्यूमन कंडीशन से देखिए, जो हम कर सकते थे अच्छा शायद इंडोनेशिया ने ऐसा नहीं किया है और इसकी वजह से अक्सर आपको Plane Crash की खबर सुनने को मिलती होगी इंडोनेशिया से। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है, हम क्यों चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि आपको याद होगा कि दो दिन पहले स्वराज एयर फ्लाइट नंबर 182 ये क्रैश हो गया था सैटरडे आफ्टरनून को, another blight of Indonesia already poor aviation safety record. तो जिस तरह का पूरा record रहा है एविएशन सेक्टर से रिलेटेड, उसका एक और यहां पर आप एग्जांपल देख सकते हो जो हमें परसों देखने को मिलता है। और यहां पर मैं आपको बता दूं कि इंडोनेशिया के अंदर बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स रहे हैं जो कि डायरेक्टली सेफ्टी इश्यूज से रिलेटेड हैं, जैसे कि आप देख पाओगे पुअर मेंटेनेंस हो गया, पायलट की ट्रेनिंग हो गई, कम्युनिकेशंस record देखिए, मैकेनिकल फेलियर हो गया, एयर ट्रैफिक कंट्रोल हो गया, हर तरह के प्रॉब्लम की वजह से अक्सर इंडोनेशिया के अंदर जो आपका क्रैश है वो देखने को मिलता है। So it is the worst place in Asia to take an airplane. तो काफी बुरी खबर है एक तरह से आप कह सकते हो एशिया के, आप, आप इंडोनेशिया के पर्सपेक्टिव से, और स्पेशली जो लोग इंडोनेशिया ट्रैवल करते हैं उनके एयरलाइंस के थ्रू। और जो एविएशन सेफ्टी नेटवर्क है उनके द्वारा आप देख सकते हो करीब 104 एक्सीडेंट्स हो चुके हैं, जिसमें मृत्यु आप देखिए 2300 से भी ज्यादा मृत्यु। मैं इसके ऊपर वापस आऊंगा, लेकिन जो रिसेंट क्रैश है दोस्तों, ये जो फ्लाइट नंबर एस जे वन एट टू था, ये बेसिकली आपका जावा सी में जो है आपका क्रैश हुआ है, जहां पर बॉडीज वगैरह फाउंड की गई हैं, क्योंकि जस्ट टेक ऑफ ही ये किया था और उसके जस्ट बाद यहां पर उसका कनेक्शन जो है वो टूट गया। और इसमें दो चीज साफ जाहिर होती हैं कि यहां पर काफी ज्यादा हैवी रेन होना था, एक तो क्लाइमेटिक कंडीशन अच्छा नहीं था, और दूसरा ये जो एयरक्राफ्ट है वो बहुत ज्यादा पुराना था, 27 इयर्स आप इमेजिन कर सकते हो। और यहां पर आप देख पाओगे ये है आपका इंडोनेशिया का map, that is Sumatra, Java, और ऊपर आपको पता है ये बोर्नियो आइलैंड है। बोर्नियो में ध्यान रखिएगा तीन देश आते हैं, एक तो ये जो बड़ा वाला पार्ट है वो इंडोनेशिया का है, दूसरा ये आप देख सकते हो मलेशिया, और एक छोटा सा देश है ब्रुनेई जिसको हम कहते हैं। तो यहां पर आप देख पाओगे जावा और ब्रुनेई जो बोर्नियो आइलैंड है उन दोनों के बीच में ये आप देख सकते हो ये जावा सी है। तो यहां पर इसी के अंदर ये आपका क्रैश हुआ है जो रिसेंट का जो है आपका हमने बताया। तो यहाँ पर सबसे खराब रिकॉर्ड है दोस्तों। सबसे पहले मैं आपको इस रिकॉर्ड की बात करूं इंडोनेशिया के पर्सपेक्टिव से, तो आप देख पाओगे कि एशिया के अंदर, विश्व के अंदर अगर आप देखिए तो पिछले 75 वर्षों में 75 इयर्स में 104 एयर क्रैश हुए हैं, जिसकी वजह से 2353 लोगों की मृत्यु हुई है। और 15 साल में अगर आप देखिए, मैं 75 साल छोड़िए, आप 15 साल की बात करिए तो 6 बड़े एयर क्रैश देखने को मिले हैं। डायरेक्टली यहां पर क्रैश हो गया है और 844 लोग, सिर्फ और सिर्फ इंडोनेशिया का मैं आपको बता रहा हूं। और इसी की वजह से क्या होता है कि 2007 में आप देखिए यूएस और यूरोपियन यूनियन दोनों ने इंडोनेशियन के जो फ्लाइट्स थे, उनके जो कैरियर्स हैं, उनको एक तरह से बैन कर दिया था अपने एयर स्पेस से। मतलब कि यूएस और यूरोपियन यूनियन का जो पूरा एयर स्पेस है वहां से ये आपका गुजर नहीं सकते इंडोनेशिया के एयरक्राफ्ट, ऐसा नौबत आ गया था। फाइनली जाकर यहां पर कुछ काम किया गया और 2016 में यूएस ने यह बैन लिफ्ट कर दिया और यूरोपियन यूनियन ने भी 2018 में ये जो बैन है वो लिफ्ट कर दिया। मैं आपको नंबर्स की बात बताता हूं कुछ। इंडोनेशिया में अगर आप देखोगे तो बहुत तेजी से फैल रहा है जो एविएशन मार्केट है, पॉपुलेशन भी अच्छी खासी है, करीब 27-28 करोड़ के आसपास आपको पता होगा। और अगर मैं आपको बताऊं टोटल नंबर ऑफ एयरक्राफ्ट जो रजिस्टर्ड हैं इंडोनेशिया के अंदर, उनकी संख्या है 1550। लेकिन आप कंपेयर करो भारत से, भारत में आपको पता है कितने एयरक्राफ्ट रजिस्टर्ड हैं, इट इज जस्ट 650। तो यहां पर कहीं ना कहीं हमें ये इंडिकेशन देता है कि इंडोनेशिया के अंदर जो एयरक्राफ्ट का रजिस्ट्रेशन है, प्रोसेस है, कुछ ज्यादा ही सरल बनाया गया है। कहीं ना कहीं जो रेगुलेशन सेफ्टी होनी चाहिए वो सारी चीजों को नजरअंदाज किया जाता है। इनफैक्ट 2018 का आप देख सकते हो, रॉयटर्स का रिपोर्ट है, उसमें बताया गया है कि 2012 से लेकर 2017 के बीच में 137 सीरियस एविएशन इंसिडेंट्स हमें देखने को मिलते हैं। मतलब कि हर साल आप सोच सकते हो जो एयरक्राफ्ट से रिलेटेड इंसिडेंट्स हैं उनकी संख्या हर साल एवरेज में 23 है और हर महीने की हम बात करें तो दो इस तरह के इंसिडेंट्स हमें देखने को मिलते हैं। तो आप सोच के देखो, अगर भारत में इस तरह से होने लगे कि हर महीने दो कुछ ना कुछ एयरक्राफ्ट से इंसिडेंट्स आपको देखने को मिलेगा तो एक काफी बड़ा कंसर्न हो जाएगा, और ऐसा हमें इंडोनेशिया के अंदर देखने को मिलता है। नेक्स्ट यहां पर प्रॉब्लम यह है कि इंडोनेशिया का जो पूरा एविएशन सेक्टर है वो इतना ज्यादा खराब क्यों है, क्योंकि वहां पर प्लेन्स बहुत ज्यादा पुराने हैं। इनफैक्ट यहां पर अगर आप स्वराज एयरप्लेन की बात कर रहे हो, जो कि अभी रिसेंटली क्रॉस हुआ, क्रैश हुआ है उनका एयरक्राफ्ट, उनके जो एवरेज लाइफ स्पैन है एयरक्राफ्ट की मैं आपको बता दूं ये करीब 20 साल होता है। लेकिन ये जो क्रैश हुआ है एयरक्राफ्ट उसकी उसकी वर्ष आपको मैंने बताया 26 से 27 साल तक था। मैक्सिमम यहां पर 25 साल के बाद तो कोई उसको उड़ाता भी नहीं है, लेकिन ये जो एयरलाइन है उसको 27 साल हो चुके थे, उसके बाद भी इसको फ्लाई किया जा रहा था। इनफैक्ट 2018 में ये जो पर्टिकुलर बोइंग है जो कि क्रैश किया है उसका कुछ मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट भी आया था। लायन एयर क्रैश हुआ था 2018 में बोइंग 737 मैक्स का, उसमें मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट था। इसके अलावा यहां पर 2014 में भी बताया गया कि एयर एशिया का फ्लाइट था 8501, ये आपका क्रैश हुआ था कुछ फॉल्टी मैकेनिक्स की वजह से, जिसमें 162 लोगों की मृत्यु हुई थी। तो ये आपके काफी पुराने प्लेन्स उड़ाने की वजह से भी इस तरह के इंसिडेंट्स हमें देखने को मिलते हैं। इसके अलावा ये भी मैं आपको बताऊं, जो एटीट्यूड होना चाहिए एयरक्राफ्ट के जो ओनर्स हैं, जो वहां की एजेंसीज हैं, गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, ऑफिशियल्स हैं, उनका एटीट्यूड एयरक्राफ्ट सेफ्टी को लेकर बहुत ज्यादा खराब है। यहां पर मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं। 2015 में आप देखिए, जो लायन एयर एयरक्राफ्ट है, जो लायन एयरलाइन है, ये बेसिकली इंडोनेशिया का एयरलाइन ही है, सबसे बड़ा आप कह सकते हो। उनके जो को फाउंडर हैं रुश्दी किराना, उन्होंने देखिए क्या बयान दिया। उन्होंने कहा कि मेरा एयरलाइन विश्व का सबसे खराब एयरलाइन है। जस्ट इमेजिन, कोई कोई कंपनी का फाउंडर ओनर इस तरह से बयान दे सकता है कि मेरा एयरलाइन जो है वो विश्व का सबसे खराब एयरलाइन है, but you don't have a choice, आपके पास कोई चॉइस नहीं है, आपको इसी से जाना पड़ेगा, हाँ, लेकिन हमारा एयरलाइन जो है वो सबसे खराब है। इस तरह का बयान, ये जो एटीट्यूड है वो अपने आप में ही गलत है इंडोनेशिया के अंदर। इसके अलावा सिर्फ वही नहीं, ये तो मैं आपको उनके को फाउंडर की बात किया, वहां के जो ऑफिशियल है, नेशनल ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी कमेटी के जो ऑफिशियल हैं, जिनका काम ही है सेफ्टी पर ध्यान देना, उन्होंने 2018 में यहां पर एक रिमार्क दिया था कि where there is transportation there will be incidents, accidents. अगर कोई भी पर्सन, कोई मिनिस्टर यहां पर अगर भारत के अंदर इस तरह का बयान दे दे कि ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम तो है ही है और एक्सीडेंट तो होगा ही होगा, तो मतलब आप सोच सकते हो कि किस तरह का हालत आपको देखने को मिल सकता है। तो इंडोनेशिया का एक ये प्रॉब्लम है। और तीसरा एक नेचुरल प्रॉब्लम है दोस्तों, वो है आपका वेदर का प्रॉब्लम। पुअर वेदर बहुत ज्यादा खराब होती है वहां पर। थंडर स्टॉर्म, पूरे विश्व में अगर आप देखोगे तो थंडर स्टॉर्म की बात करिए, लाइटनिंग स्ट्राइक्स की बात करिए, सबसे ज्यादा आपको इंडोनेशिया के अंदर देखने को मिलेगा। इनफैक्ट आपको पता है वहां पर वॉल्केनिक इरप्शन भी काफी होते रहते हैं। तो जब भी वॉल्केनिक इरप्शन होगा तो उसमें से क्या निकलेगा, यहां पर टन्स ऑफ एशेज निकलेंगे एयर में। अब क्या होता है कि जब एयरक्राफ्ट वहां से गुजर रहा होता है तो जो एशेज हैं वो आपका सक कर लिया जाता है जेट इंजन के द्वारा। जेट इंजन तो क्या करेगा, आप उसके पास जाओगे तो सक कर लेगा, जो आगे का आपने देखा होगा पंखी सा होता है, तो वो एयर सक करता है और तभी तो यहां पर फ्यूल करता है, राइट। तो वो पूरा जो जेट इंजन है एक तरह से वो आपका एशेस को सक कर लेता है, जिसकी वजह से जेट इंजन में प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो ये भी एक काफी बड़ा कारण है। और इनफैक्ट ये जो लेटेस्ट अभी यहां पर क्रैश हुआ था उसमें भी ये बताया गया कि जो स्वराज एयरक्राफ्ट है 182, यहां पर वेदर प्रॉब्लम की वजह से ऑलरेडी एक घंटा लेट हो गया था और उसके बाद इसको उड़ाया गया और फिर भी वेदर की प्रॉब्लम थी और यहां पर एक ये भी प्रॉब्लम हो सकता है। और लास्ट में है दोस्तों, वो है आपका कम्युनिकेशन फेलियर। सबसे बड़ी चीज होती है एयरक्राफ्ट में, एयरलाइंस, एविएशन सेक्टर में कि आपका डायरेक्ट कम्युनिकेशन बना रहे। अगर आपका कम्युनिकेशन छूटा तो कहीं ना कहीं आप फिर प्रॉब्लम में हो, फिर बहुत मुश्किल हो जाता है चीजों को सुधारने में। तो यहां पर आप देख सकते हो कम्युनिकेशन प्रॉब्लम आपको इंडोनेशिया के ज्यादातर एयरपोर्ट्स पर देखने को मिलेगी, क्योंकि यहां पर बताया जाता है कि जिस तरह का बूम आ रखा है इंडोनेशिया के अंदर, जिस तरह से फैल रहा है, उसकी वजह से वहां के जो एयरपोर्ट्स हैं वो उसको कोप अप नहीं कर पा रहे हैं और ये एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से अक्सर कम्युनिकेशन फेलियर होता है। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था यहां पर आपको कई सारे रीजंस पता चल गए होंगे कि इंडोनेशिया का जो रिकॉर्ड है एविएशन सेक्टर के अंदर वो इतना ज्यादा, इनफैक्ट पूरे विश्व में इतना ज्यादा खराब क्यों है। जाने से पहले यहां पर मैं बात करूंगा सारस एयरक्राफ्ट की। क्या आपको पता है इसके बारे में? S A R A S, Saras aircraft के बारे में दो स्टेटमेंट हैं। लेट मी नो इसका आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर और एक्सप्लेनेशन दोनों ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.